नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का The Study Line में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले इतिहास के प्रमुख युद्ध जो Exam में बार बार पूछे जाते हैं। बहुत से बच्चों का कमेंट आया कि सर इतिहास के प्रमुख युद्ध पर एक वीडियो बनाइए जो Exam में पूछे जाते हैं, क्योंकि बच्चे जो है अधिकतर कंफ्यूज होकर के इन सभी क्वेश्चंस को छोड़कर चले आते हैं। तो इसलिए मैं इस वीडियो में बहुत से इंपॉर्टेंट सब क्वेश्चन ऐड किया है और इसमें थोड़ी सी डिटेल्स भी दी है। तो आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए और ये जो है बहुत ही अच्छा वीडियो होने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट है, सबसे पहला Question है कि कलिंग की लड़ाई कब लड़ी गई। तो फ्रेंड्स, कलिंग की लड़ाई दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में लड़ी गई थी। ठीक है, कलिंग की लड़ाई दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में लड़ी गई थी और ये किसके बीच लड़ी गई थी? तो अशोक यानी सम्राट अशोक ने कलिंग पर आक्रमण किया था। फ्रेंड्स, युद्ध के रक्तपात को देखकर उसने युद्ध न करने की कसम खाई। फ्रेंड्स, अशोक ने इसी युद्ध के बाद जो है कोई भी युद्ध नहीं लड़ा, यानी कि इस युद्ध के बाद अशोक ने कोई भी युद्ध नहीं लड़ा, क्योंकि इनके युद्ध के कारण जो है बहुत से लोगों की मृत्यु हो गई, जिसके कारण उन्होंने जो है युद्ध करना समाप्त कर दिया, युद्ध करना बंद कर दिया। तो कलिंग की लड़ाई जो है फ्रेंड्स दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में हुई थी और इसी युद्ध के दौरान जो है अशोक ने कसम खाई कि वो इस युद्ध के बाद कोई भी युद्ध नहीं करेगा। ठीक है, चलिए अगला पॉइंट देखते हैं। अगला है फ्रेंड्स तराइन का प्रथम युद्ध। ठीक है, तराइन का प्रथम युद्ध फ्रेंड्स ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था। ठीक है, तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था। अब ये किसके बीच हुआ? तो ये हुआ फ्रेंड्स मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच हुआ था, जिसमें चौहान की विजय हुई थी। ठीक है, मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच युद्ध हुआ फ्रेंड्स, जिसमें से पृथ्वीराज चौहान की विजय हुई। ठीक है, चलिए अगला पॉइंट देखते हैं। अगला है फ्रेंड्स तराइन का द्वितीय युद्ध। ऊपर था प्रथम युद्ध, अब है तराइन का द्वितीय युद्ध। तराइन का द्वितीय युद्ध एक साल बाद यानी कि ग्यारह सौ बानवे में हुआ। ठीक है, तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था, परंतु तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे में हुआ। अब देखते हैं किसके बीच हुआ। तो ये भी हुआ फ्रेंड्स मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच ही हुआ था, लेकिन इस बार मोहम्मद गौरी की विजय हुई। ठीक है, प्रथम युद्ध में पृथ्वीराज चौहान की विजय हुई थी, लेकिन इस युद्ध में मोहम्मद गौरी की विजय हुई और पृथ्वीराज चौहान हार गए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट Question देखते हैं। नेक्स्ट Question है फ्रेंड्स चंदावर का युद्ध। नेक्स्ट है चंदावर का युद्ध और ये हुआ था ग्यारह सौ चौरानवे में। ठीक है, चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ फ्रेंड्स। अब ये किसके बीच हुआ? देखिए, इसमें मोहम्मद गौरी ने कन्नौज के राजा जयचंद को हराया था। ठीक है, इस युद्ध में मोहम्मद गौरी ने कन्नौज के राजा जयचंद को हराया था चंदावर के युद्ध में, और चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में हुआ। ठीक है, अगला है पानीपत का प्रथम युद्ध। ठीक है, तो पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ फ्रेंड्स पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। याद रखिएगा, बहुत बार Exam में पूछा जाता है। तो पानीपत का प्रथम युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में हुआ। अब ये किसके बीच हुआ ये भी जान लेते हैं। तो ये हुआ था फ्रेंड्स मुगल शासक बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था, जिसमें बाबर की जीत हुई थी। ठीक है, ये भी पॉइंट याद रखिएगा। पूछा जाता है फ्रेंड्स कि पानीपत का प्रथम युद्ध किसके बीच हुआ और परिणाम क्या हुआ था, तो मुगल शासक बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था फ्रेंड्स, जिसमें बाबर की जीत हुई थी, ठीक है। चलिए अगला Question देखते हैं। अगला है खानवा का युद्ध, ठीक है। अगला है खानवा का युद्ध, ठीक है, बैटल ऑफ खानवा। तो फ्रेंड्स खानवा का युद्ध जो है पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ था, ठीक है। खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ। अब ये किसके बीच हुआ? तो ये हुआ था बाबर और राणा सांगा के बीच हुआ था, ठीक है, जिसमें जो है बाबर ने राणा सांगा को जो है पराजित किया था, ठीक है, यानी कि बाबर की जीत हुई थी, ठीक। चलिए अगला Question देखते हैं। अगला है आपका घाघरा का युद्ध। अगला है आपका घाघरा का युद्ध। तो फ्रेंड्स घाघरा का युद्ध जो है पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था, ठीक है। घाघरा का युद्ध पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था। अब ये किसके बीच हुआ ये भी जान लेते हैं। बाबर ने महमूद लोदी के नेतृत्व में अफगानों को हराया था, ठीक है। बाबर ने महमूद लोदी के नेतृत्व में अफगानों को हराया था, यानी कि मोहम्मद लोदी ने जो है बाबर को साथ दिया था और इसके कारण जो अफगान जो है हार गया था, ठीक है। अगर फ्रेंड्स वीडियो अगर अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। अगला है चौसा का युद्ध, ठीक है, बैटल ऑफ चौसा। तो चौसा का युद्ध फ्रेंड्स पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में हुआ, ठीक है, पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में चौसा का युद्ध हुआ। और ये किसके बीच हुआ फ्रेंड्स? शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच हुआ था, ठीक है, जिसमें शेरशाह सूरी ने हुमायूं को हराया था, ठीक है, यानी कि शेरशाह सूरी की विजय हुई, ठीक है, शेरशाह सूरी की विजय हुई चौसा के युद्ध में, और चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में हुआ, ठीक है। चलिए अगला Question देखते हैं। अगला है कन्नौज का युद्ध, ठीक है, इसको बलिग्राम का युद्ध भी कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखते हैं कन्नौज का युद्ध जो हुआ है फ्रेंड्स ये पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में हुआ है, ठीक है। कन्नौज का जो युद्ध हुआ पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में हुआ, ठीक है। और ये जो युद्ध हुआ फ्रेंड्स एक बार फिर से शेरशाह सूरी ने हुमायूं को हराया, ठीक है, और उसको जो है यानी कि हुमायूं को भारत छोड़ने पर मजबूर कर दिया था। किसने? शेरशाह सूरी ने। इस युद्ध में, किस युद्ध में? कन्नौज के युद्ध में। कन्नौज का युद्ध कब हुआ? पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में, ठीक है। तो इसे भी याद रखिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए नेक्स्ट Question आगे बढ़ते हैं। अगर फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक जरूर कीजिएगा। अगला है पानीपत का द्वितीय युद्ध, ठीक है, सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत। तो पानीपत का द्वितीय युद्ध हुआ फ्रेंड्स पंद्रह सौ छप्पन में, और प्रथम युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छब्बीस में। तो किसके बीच हुआ पानीपत का दूसरे, दूसरा युद्ध? तो दूसरा युद्ध हुआ फ्रेंड्स अकबर और हेमू के बीच हुआ था। अकबर और हेमू के बीच हुआ था पानीपत का दूसरा युद्ध, ठीक है, पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। चलिए अगला देखते हैं हल्दी घाटी का युद्ध, ठीक है, हल्दी घाटी का युद्ध देखते हैं। तो ये जो हुआ था फ्रेंड्स पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ था। हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ था, ठीक है। और ये किसके बीच हुआ फ्रेंड्स? तो ये हुआ अकबर और राणा प्रताप के बीच हुआ था, ठीक है, जिसमें क्या हुआ कि राणा प्रताप की हार हुई, यानी कि अकबर की जीत हुई, ठीक है। हल्दी घाटी के युद्ध में अकबर की जीत हुई फ्रेंड्स, और ये अकबर यानी कि हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ? पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में, ठीक है। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा फ्रेंड्स, जानकारी अच्छी लग रही होगी।
अगला है आपका आपका है अगला प्लासी का युद्ध, ठीक है। तो प्लासी का युद्ध है फ्रेंड्स सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था। प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ। अब ये किसके बीच हुआ ये भी जान लेते हैं। प्लासी का जो युद्ध हुआ फ्रेंड्स अंग्रेजों और सिराजुद्दौला के बीच हुआ था, ठीक है, जिसमें क्या हुआ था, अंग्रेजों की विजय हुई और भारत में अंग्रेजी शासन की नींव पड़ी। यहीं से भारत की नींव पड़ी, सॉरी अंग्रेजों की नींव पड़ी, ठीक है, भारत में, ठीक है, अंग्रेज का जो है प्रभाव हुआ भारत में इसी युद्ध के बाद। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि पानीपत का तृतीय युद्ध, ठीक है, हम लोगों ने पानीपत का प्रथम युद्ध, पानीपत का द्वितीय युद्ध पढ़ा और ये है पानीपत का तृतीय युद्ध। पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 में, द्वितीय युद्ध 1556 में और तृतीय युद्ध 1761 में, ठीक है। चलिए 1761 में पानीपत का जो तृतीय युद्ध हुआ। अब ये युद्ध किसके बीच हुआ ये भी जानते हैं। तो इसमें हुआ था फ्रेंड्स अहमद शाह अब्दाली, अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच हुआ था, जिसमें फ्रांसीसियों की हार हुई थी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है फ्रेंड्स बक्सर का युद्ध, ठीक है, अगला है बक्सर का युद्ध। तो बक्सर का युद्ध फ्रेंड्स ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है फ्रेंड्स। तो सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ था, बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ था। अब ये किसके बीच हुआ युद्ध, तो देखते हैं अंग्रेजों और सिराजुद्दौला, मीर कासिम एवं शाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेना के बीच, जिसमें अंग्रेजों की विजय हुई। तो फ्रेंड्स सिराजुद्दौला, मीर कासिम, शाह आलम द्वितीय ये सभी मिलकर के अंग्रेजों से सामना किए, अंग्रेजों का सामना किए, फिर भी अंग्रेज जो है इन तीनों की संयुक्त सेना को हरा दिए, यानी कि अंग्रेजों की विजय हुई, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि भारत चीन की सीमा, ठीक है, भारत चीन की सीमा युद्ध, ठीक है, भारत चीन में जब युद्ध हुआ था फ्रेंड्स वो कब हुआ था, उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। भारत और चीन में युद्ध उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। अब इसका परिणाम क्या हुआ फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं। चीनी सेना द्वारा भारत के सीमा क्षेत्रों पर आक्रमण, ठीक है, कुछ दिन तक युद्ध होने के बाद एक पक्षीय युद्ध विराम की घोषणा हुई, जिसमें क्या हुआ फ्रेंड्स कि भारत को अपनी सीमा के कुछ हिस्सों को छोड़कर छोड़ना पड़ा, ठीक है, भारत को अपनी सीमा के कुछ हिस्सों को छोड़ना पड़ा था इस युद्ध में, भारत चीन के युद्ध में। और ये युद्ध कब हुआ, उन्नीस सौ बासठ में हुआ, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है फ्रेंड्स भारत पाक युद्ध, ठीक है, भारत पाक युद्ध ये भी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। तो भारत पाक युद्ध हुआ था फ्रेंड्स उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में, ठीक है, भारत पाक युद्ध हुआ था उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। अब ये देखते हैं कि इसमें क्या हुआ फ्रेंड्स, भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध जिसमें पाकिस्तान की हार हुई, भारत पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता हुआ, ठीक है, उन्नीस सौ पैंसठ में ही फ्रेंड्स भारत और पाकिस्तान में शिमला समझौता हुआ था, जिसमें पाकिस्तान की हार हुई थी और भारत की विजय हुई, ये हुई उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगला देखते हैं।
एक बार फिर से देखते हैं फ्रेंड्स, एक बार फिर भारत और पाकिस्तान में युद्ध हुआ उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में, भारत और पाकिस्तान में युद्ध हुआ उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में। अब ये देखते हैं इसमें क्या हुआ फ्रेंड्स कि भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध तो हुआ जिसमें पाकिस्तान की हार हुई। ये एक बार फिर से पाकिस्तान हार गया। फलस्वरूप बांग्लादेश एक स्वतंत्र देश बना। इसी युद्ध के दौरान जो है बांग्लादेश एक स्वतंत्र देश बना, ठीक है, ऐसे पाकिस्तान की हार हुई। चलिए अगला Question देखते हैं। अगला है फ्रेंड्स कारगिल का युद्ध, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। कारगिल का युद्ध उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ, ठीक है, कारगिल का युद्ध उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ फ्रेंड्स। इसके बीच यानी कि अब क्या हुआ इसमें कि जम्मू एवं कश्मीर में द्रास और कारगिल क्षेत्रों में पाकिस्तान पाक, पाकिस्तानी जो घुसपैठिए था उसको लेकर के हुआ था युद्ध, ये युद्ध, ठीक है फ्रेंड्स। कारगिल का युद्ध जो हुआ था पाकिस्तानी घुसपैठियों को लेकर के इस युद्ध हुआ था, ठीक है। तो कारगिल का भी युद्ध हुआ फ्रेंड्स। तो इस तरह से मैंने आपको फ्रेंड्स जो भी इतिहास के प्रमुख युद्ध लड़े गए थे वो मैंने आपको इस वीडियो में कराया। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक जरूर कीजिएगा, साथ में दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, ठीक है। और अगर इसी तरह का वीडियो आप चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल का आइकन भी प्रेस कर लीजिए। अगर आपको किसी तरह का और वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।